जय हिंद सभी मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों बहुत दिनों के बाद मैं फिर से रिटर्न कर गया हूं भाई, और अब यहां पे वीडियो आपके सामने रेगुलर आएंगे और थोड़ी सी अलग और यूनिक आएंगी। अब से वीडियो आपको रिलेशन की भर्ती और आर्मी की भर्ती और अदर कोई भी गवर्नमेंट से रिलेटेड आपको जॉब का यहाँ पे नोटिफिकेशन तो मिलेगा ही, साथ में आपको आर्मी से रिलेटेड अदर जो आ, आ, क्या कहते हैं मतलब स्कीम है या सर्विसेज है उनके बारे में भी हम आपको पूरी डिटेल देंगे। जैसे ईसीएच के बारे में हुआ, सीएचडी कैंटीन के बारे में हुआ, एक्सेट्रा बहुत सारी हैं, तो उनके ऊपर हम धीरे धीरे वीडियो बनाएंगे। और जैसे कि बहुत सारे जवान हैं, हमारे देश के जवान हैं, उनको भाई प्रॉब्लम आती है, तो उनकी भी प्रॉब्लमों को हम इस चैनल पे सॉल्व करेंगे। हमारे चैनल का नाम है आर्मी वेब पोर्टल, जिस इसलिए मैंने इस चैनल का नाम आर्मी वेब पोर्टल किया गया है। और आपको हमारी वेबसाइट का नाम भी पता चल जाएगा, जो कि है uhq relation करके हमारी वेबसाइट का नाम है। अगर आप हमारी वेबसाइट पर आते हो तो आपको बहुत सारी यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी, जैसे अग्निवीर बुक्स आपको देखने को मिलेगी, रिलेशन भर्ती, हेमराज ऐप के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिलेगी, स्पोर्ट्समैन भर्ती, अग्निवीर रिजल्ट, बहुत सारी है प्लेलिस्ट यहाँ पे मैंने आपको अपडेट दी हुई है, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अब बात करें इस वीडियो में हम किसके बारे में बात करेंगे, उससे पहले आप वीडियो सेक्शन में आओगे तो आपको बहुत सारी यहाँ पे वीडियो देखने को मिल जाएगी, तो ज़रूर चेकआउट कर लेना, कोई ना कोई आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी हमारी भाई, ठीक है। अब बात करने वाले हैं भाई किसके ऊपर हम बात करें भाई, ठीक है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट है भाई, हम बात करने वाले हैं Echs bill claim status को कैसे आप ऑनलाइन चेक कर सकते हो। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है कि भाई वो ईसीएच का बिल क्लेम कैसे ऑनलाइन चेक करे, या किसी कैफ़े पे जाके वो भाई रुपए देते हैं, पचास रुपये या सौ रुपये देते हैं बिल क्लेम करने के लिए या Bill Claim Status को चेक करने के लिए। तो दोनों ही हम आपको इस वीडियो में क्लियर करेंगे। सबसे पहले हम आपको स्टेटस बताएंगे और कैसे आपको अप्लाई करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे भाई, ठीक है। तो कमेंट ज़रूर करके हमें बताना कि हमें ईसीएच का क्लेम के बारे में हमें कैसे अप्लाई करना उसके बारे में हमें बताए। तो आपको कुछ नहीं लिखना है, यहाँ पे सीधा सीधा आपको ईसीएच क्लेम यहाँ पे लिख देना है, क्लेम स्टेटस आपको लिख देना है भाई, ठीक है। जैसे कि आपके नीचे शो भी हो रहा होगा, आपको सिर्फ यहाँ पे यही लिखना है। और आपके सामने यहाँ पे एक वेबसाइट खुलेगी, bill processing agency for ECH भाई, ठीक है। जैसे कि आप आपके सामने शो भी हो रहा होगा यहाँ पे। और यहाँ पे जो इसकी वेबसाइट है वो भी आप यहाँ पे देख लेना सही से, किसी अदर वेबसाइट पे मत चले जाना भाई, ठीक है। और आपके सामने यहाँ पे एक स्टेटस जो फर्स्ट वेबसाइट है उसके सामने ऐसे लिखा होगा bill claim status bill processing agency for ECH, इस पर आपको क्लिक कर लेना है भाई, सिंपल। तो आपके सामने कुछ इस टाइप से होम पेज ओपन होगा, जैसे कि आप देख सकते हो भाई, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं, यहाँ पे सर्विस नंबर आपको डालना है, आपके फादर, ब्रदर या आपका खुद का भाई, ठीक है। यहाँ पे क्राइटेरिया है, क्राइटेरिया में आपको अपनी क्लेम आईडी या कार्ड आईडी आपको डालनी है। क्लेम आईडी वो डालनी है जो कि सॉरी यहाँ पर आपको मतलब क्लेम आईडी या कार्ड आईडी आपको यहाँ पे फिल करनी है भाई, ठीक है। कैप्चर कोड आपको डालना है, जो भी आपने यहाँ पे यहाँ पे शो हो रहा वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो सबसे पहले मैं सर्विस नंबर यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद जैसे कि मेरे पास अभी क्लेम आईडी मुझे याद नहीं है, बट मेरे पास मुझे मेरा कार्ड नंबर याद है तो वो मैं डाल देता हूँ भाई, ठीक है। तो कार्ड नंबर अगर आप डालते हो तो आपके जितने भी क्लेम हो वो सभी शो करेंगे। अगर आप क्लेम आईडी को डालते हैं तो उसको वही क्लेम आईडी शो करेगा जिसको आपने डाला है यहाँ पे भाई, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड नंबर डाल देता हूँ और कार्ड नंबर के बाद आपको सभी मैंने जो जो क्लेम किए हुए हैं वो आपके सामने शो हो जाएंगे भाई, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ भाई, ठीक है। और फिर यहाँ पे कैप्चर कोड आपको डाल देना है सिंपल, और उसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है भाई, ठीक है। जैसे कि आप सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे तो आपको नेक्स्ट जो पेज खुलेगा वो आपके सामने ई सी एच के बिल क्लेम के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बता दी जाएगी भाई, ठीक है। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पे मैंने जो हमने क्लेम किया हुआ है वो आठ यहाँ पे टोटल बिल क्लेम किए हुए हैं, जैसे कि आपके सामने शो भी हो रहे हैं भाई, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो स्टेटस, तो यहाँ पे क्लेम सेटल्ड भी हुए पड़े हैं और एक जो क्लेम है वो अभी हमने सबमिट किया है। कब सबमिट किया है भाई, वो हमने सत्रह सत्रह तारीख को सबमिट किया है। तो इस टाइप से पूरी डिटेल है। और एक वीडियो भी मैं आपको लेकर आऊँगा जिसमें आपको पूरा स्टेप बताऊंगा कि इसके बाद क्या स्टेप आता है, इसके बाद क्या स्टेप आता है, मतलब कितने स्टेप होने के बाद आपका बिल क्लेम से बिल जो क्लेम है वो सेटल हो रहा होता है भाई, ठीक है। और कितने दिनों में होता है वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो चैनल पर मिल जाएगी भाई, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। और बाकी आपको एक और बता देता हूँ, आप किसी भी बिल क्लेम में जाके उसके स्टेटस को चेकआउट कर सकते हो, उस पर आपको बस क्लिक करना है भाई, ठीक है। और बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। जय हिंद।